नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जिस तिरंगे को देख यूक्रेन में युद्ध थमा था ताकि बच्चे निकले, उसी पर ADM ने चलाई लाठियां। यहाँ पे देख सकते हैं और लोग वीडियो भी बना रहे हैं। प्रदर्शन पटना में प्रदर्शन कर रहा छात्र तिरंगा लेकर बचने की कोशिश करता रहा, पर एडीएम साहब लाठियां बरसाते रहे। ये दैनिक भास्कर का न्यूज़ आप देख सकते हैं और ये खबर दैनिक में नहीं, दैनिक जागरण, पटना, आज हर एक न्यूज़पेपर में या कि कहिए दिल्ली वाले पेपर में भी इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। विरोध क्या है? तो नियोजन की मांग पर शिक्षक अभ्यर्थियों का प्रदर्शन, लाठीचार्ज हंगामा। जिलाधिकारी ने दिया जांच का आदेश, दो दिनों में रिपोर्ट सौंपने को कहा। अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज बेहद दुखद, दोषी अफसरों पर कार्रवाई की जाएगी। ये उप मुख्यमंत्री का स्टेटमेंट है तेजस्वी यादव का। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन कर लीजिए प्रेस, ताकि जो भी खबर डालें उसका अपडेट आपको हमेशा मिलता रहे। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। जिस तिरंगे को देखकर जिस तिरंगे को देखकर यूक्रेन में युद्ध रुक गया ताकि हमारे बच्चे सुरक्षित निकल सके, उसी तिरंगे पर लाठी बरसाते हुए एडीएम के हाथ नहीं कांपे। मामला सोमवार को पटना के डाकबंगला चौराहे का है, जहां नियोजन की मांग पर प्रदर्शन कर रहे युवाओं पर एडीएम ने लाठियां बरसाई। एक प्रदर्शनकारी अभ्यर्थी हाथ में तिरंगा झंडा लिए सड़क पर गिर गया। तभी ADM law and order K K Singh उसे डंडे से पीटने लगे। कई पुलिसकर्मी एडीएम को रोकते भी देखे, लेकिन इसके बाद भी एडीएम बेरहमी से उसे पीटते रहे। एडीएम अभ्यर्थी को तब तक पीटते रहे जब तक वह लहूलुहान नहीं हो गया। Ctet और बीटीटी अभ्यर्थियों ने नियोजन की मांग को लेकर सोमवार को डाक बंगला चौराहा पर जमकर प्रदर्शन किया। कुछ देर बाद अभ्यर्थी राजभवन जाने की जिद पर अड़ आए। अभ्यर्थियों के विरोध के कारण पुलिस की तरफ से उन पर वाटर कैनन का प्रयोग किया गया। प्रदर्शनकारियों ने रोड़ेबाजी शुरू कर दी। इसके बाद पुलिस ने लाठीचार्ज किया। इसमें 25 से अधिक प्रदर्शनकारी और 5 पुलिसकर्मी भी घायल हो गए। तिरंगे लिए युवक पर लाठी बरसाते हुए एडीएम का वीडियो वायरल होने के बाद डीएम ने कहा कि मामला आपत्तिजनक है, गंभीरता से इसकी जांच अपेक्षित है। जिलाधिकारी ने डीडीसी और सिटी एसपी मध्य को दो दिनों में जांच रिपोर्ट सौंपने का आदेश दिया है।
इधर देख सकते हैं, लाठियों पर लाठ अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज बेहद दुखद, दोषी अफसरों पर कार्रवाई की जाएगी। इधर उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने शिक्षक अभ्यर्थियों पर पटना प्रशासन द्वारा किए गए लाठीचार्ज पर आनन फानन में संज्ञान लिया और राजद कार्यालय पहुंचकर मीडिया से बातचीत की। उन्होंने कहा कि जो तस्वीरें सामने आई है वह बेहद दुखद है। पटना डीएम से बातचीत की और पूरे पूरे मामले की समझकर पूछा कि क्या कार्रवाई की जा रही है। डीएम ने कहा कि जांच कमेटी बना दी गई है, दोषी पाए जाने पर अफसरों पर कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने कहा कि यदि हम लोग चिंतित नहीं होते तो पटना डीएम को फ़ोन भी नहीं करते। नई सरकार में सुनवाई और कार्रवाई दोनों हो रही है। तत्काल जांच टीम गठित कर दी, दोषी के ऊपर एक्शन लेने को कहा गया है। कहा है कुछ युवा धैर्य रखे, कुछ दिनों में उन्हें गुड न्यूज मिलेगा। तेजस्वी ने कहा है कि मुख्यमंत्री ने 20 लाख रोजगार की बात कही है, युवाओं को नौकरी दी जाएगी, कुछ दिनों में छात्रों को गुड न्यूज मिलेगा। हम भाजपा की तरह सिर्फ जुमलेबाजी नहीं करते, हम प्रतिदिन लोगों से मिल रहे हैं और उनकी बातों को सुन रहे हैं। युवाओं को घबराने की जरूरत नहीं है। शिक्षक अभ्यर्थियों के प्रदर्शन पर कहा कि जब शिक्षक अभ्यर्थी हर दिन मुझसे मुलाकात कर रहे हैं तो उन्हें सड़क पर उतरकर प्रदर्शन करने की जरूरत नहीं है। रोजगार हमारे एजेंडे में सबसे ऊपर है। तो एक छोटा सा अपडेट, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।